हेलो नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Bhartiya knowledge में। आज का हमारा वीडियो है सपने में रेगिस्तान देखने का क्या मतलब होता है और इसका आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं, लेकिन आपसे हमारा विनम्र अनुरोध है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि हम जब भी अपना अगला वीडियो अपलोड करें तो आप तक जो है हमारा वीडियो जल्द से जल्द पहुँच जाए। अब चलिए बात कर लेते हैं सपने में रेगिस्तान देखने का क्या मतलब होता है और इसका आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो सामुद्रिक शास्त्र की माने तो ये सपना अधिकतर अशुभ ही होता है, लेकिन कुछ अवस्थाओं में ये सपना शुभ भी होता है। अब चलिए बात कर लेते हैं किन अवस्थाओं में ये सपना अशुभ होता है और किन अवस्थाओं में शुभ होता है। तो हमारी जो पहली अवस्था है, अगर आप एक स्त्री हैं और आप जो है खुद को जो है रेगिस्तान के बीचों बीच खड़ा पाते हैं और आप चारों ओर नज़र दौड़ाते हैं और आपको जो है कोई हरियाली वाला जगह दिखाई नहीं देता है, तो इसका क्या मतलब होता है? अगर यह सपना आपको आता है तो ये बेहद ही अशुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में आपके जो अपने हैं वो आपके साथ जो है भीतरघात कर सकते हैं, आपको धोखा दे सकते हैं, जिसकी वजह से आपको अकेलेपन का सामना करना पड़ सकता है और आपके जीवन पर घोर मुसीबतों का पहाड़ भी आ सकता है। अगर आप व्यापारी वगैरह हैं, नौकरी पेशा व्यक्ति हैं, तो आपको जो है नौकरी से हाथ धोना पड़ सकता है। इसके अलावा आपको जो है मानसिक स्थितियों के लिए तैयार रहना पड़ेगा कि उनकी मानसिक प्रताड़ना का आपको जो है सामना करना पड़ सकता है। अब बात कर लेते हैं यही सपना अगर नौकरी पैसा वाला व्यक्ति देखता है या व्यापारी व्यक्ति देखता है या बीमार व्यक्ति देखता है तो उसका क्या मतलब होता है। अगर यह सपना नौकरी पैसा व्यक्ति देखता है तो इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में उसके ऊपर बहुत सारा काम आने वाला है, जिसकी वजह से उसको जो है डबल शिफ्ट में काम करना पड़ सकता है। व्यापारी अगर ये सपना देखता है तो इसका मतलब होता है कि उसका जो है मार्केट में कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, जिसके कारण उसको जो है प्रॉफिट में काफ़ी ज़्यादा लॉसेस का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा यदि बीमार व्यक्ति ये सपना देखता है तो बेहद ही अशुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि उस व्यक्ति का जो है मृत्यु निकट हो सकता है या उसकी बीमारी और ज़्यादा बढ़ सकती है और बीमारी में लाभ होने के संकेत ना के बराबर इस सपने के बाद जो है मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं इस सपने में जैसे आप रेगिस्तान में हैं और आपको जो है पानी भरा पॉट दिखाई देता है या आपको रेगिस्तान में बहुत सारे लोग दिखाई देते हैं या आपको रेगिस्तान में बस्ती दिखाई देती है, तो इस सपने का क्या मतलब होता है? अगर ऐसा सपना आता है तो ये बेहद ही शुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में आप पर जो मुसीबतें तो आएंगी उनको कोई नहीं रोक सकता है, लेकिन आपको उन मुसीबतों के साथ समाधान भी मिल जाएगा। बस आपको थोड़ा दिमाग लगाने की ज़रूरत है। जब भी आप पर मुसीबत आए तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि आप उस उन मुसीबतों का जो सलूशन है वो आपके आसपास ही होगा। बस आपको जो है नज़र घुमानी है और अपने दिमाग का इस्तेमाल करना है, आपकी सारी मुसीबतें जो है छूमंतर हो जाएंगी। अब बात कर लेते हैं कि अगर आप सपने में जो है रेगिस्तान में एक हरे भरे मैदान में आप खड़े हैं, उसके चारों तरफ रेत है, तो इसका क्या मतलब होता है? अगर यह सपना बीमार व्यक्ति देखता है तो बेहद ही शुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में उसको बीमारी में काफ़ी ज़्यादा लाभ होगा। अगर व्यापारी व्यक्ति देखता है तो उसका कंपटीशन कम होगा। अगर वहीं ये सपना स्त्री देखती है तो इसका मतलब होता है उसे किसी अपने का साथ मिल सकता है या उसकी ज़िंदगी में कोई ऐसा शक्ति शख्स जो है एंटर कर सकता है जो उसका पूर्व रूप से, पूर्ण रूप से उसका ध्यान रखे और उसके जीवन में खुशियाँ भर दे। अब बात कर लेते हैं रेगिस्तान में तालाब देखने का क्या मतलब होता है। तो ये बेहद ही शुभ संकेत होता है। इसका मतलब आपको निकट भविष्य में धन लाभ हो सकता है।